नमस्कार सभी साथियों को जय हिंद, वंदे मातरम। ITBP tradesman, ITBP सफाई कर्मचारी, आईटीबीपी एनिमल ट्रांसपोर्ट का जीके जीएस का पार्ट फोर आ चुका है बच्चों आपके सामने। तो I hope आप सभी बच्चों ने वो पिछला वीडियो हमारा जो part three, part two, part one सभी बच्चों ने I hope देख लिया होगा। बेटा आज हमारा पार्ट फोर है और सभी बच्चे जो भी नए बच्चे जुड़ चुके हैं हमारे साथ और जो वीडियो को देखते हैं, प्लीज़ चैनल को लाइक एंड शेयर ज़रूर किया करें ताकि आपको हमारी अगली क्लास का या हमारी अगले नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच पाए। तो ठीक है, आज हम जीके का ये पार्ट फोर आपके सामने लेके आ चुके हैं। तो आपका पहला प्रश्न है बेटा, इनमें से कौन सा सही मेल नहीं खाता? चिपको आंदोलन सुंदरलाल बहुगुणा, नर्मदा बचाओ मेधा पाटकर और एपीको आंदोलन पी हेगड़े, मौन आंदोलन बाबा आमटे। आपको बताना है कि कौन सा मेल नहीं खाता। तो आप सभी को बताना है बच्चों इसका सही आंसर क्या होने वाला है। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा मौन आंदोलन बाबा आमटे। मैं आपको बाबा आमटे के बारे में बता दूं थोड़ा सा। तो जो बाबा आमटे हैं ये भारत के प्रमुख व सम्मानित समाज सेवी, जिन्होंने समाज में बेटा जो परित्यक्त लोगों को, कुष्ठ रोगियों और उनके आश्रमों और समुदायों की स्थापना की, मतलब इन्होंने, ठीक है ना। तो ये एक, एक तरफ से क्या है, समाज सेवी टाइप के हैं, ठीक है। तो ये मौन आंदोलन से इनका कोई संबंध नहीं है, ठीक है। ये आपका सही आंसर हो जाएगा बेटा। अगला प्रश्न है आपका, कौन सी नदी बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जानी जाती है? तो बेटा ये कौन सी है? गंगा। गंगा नदी जानी जाती है, आपको ये पता होना चाहिए। गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से बेटा जाना जाता है, ठीक है ना। जिसका उद्गम कहाँ है? पश्चिमी हिमालय से होता है, ठीक है। यही नदी बेटा आपकी जो है बांग्लादेश में चपाई नवाबगंज नामक स्थान में प्रवेश करती है। कहाँ पे? कहाँ पे बेटा? चपई नवाबगंज, चपई नवाबगंज, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, मुख्यतः आम बागों मैनग्रोव वाले ज्वारीय वन कहाँ पाए जाते हैं? ठीक है, तो नागार्जुन सागर, नर्मदा बेसिन, सुंदरवन डेल्टा या रंगनाथितु पक्षी विहार। बेटा रंगनाथितु की मैं बात करूं, ये कर्नाटक में है। ये कर्नाटक का क्या है बेटा? नेशनल पार्क है। यहीं पे एक नागरहोल भी है बेटा और यहीं पे एक सोमेश्वर भी है। सोमेश्वर क्या है बेटा? सोमेश्वर, सोमेश्वर है। क्या है यहाँ पे? सोमेश्वर। एक मिनट, एक मिनट रुकिए। तो ये सोमेश्वर है, ठीक है, सोमेश्वर। मैं कलर को थोड़ा चेंज कर देता हूँ। सोमेश्वर है, ठीक है, सोमेश्वर।
तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होने वाला है आपका? तो आपका सही आंसर बेटा सुंदरवन डेल्टा, जो कि गंगा नदी पे, ठीक है, बना हुआ है, ठीक है, बहुत बड़ा डेल्टा है ये, सबसे बड़ा डेल्टा है। अगला प्रश्न है बेटा, 1930 में पहली बार राष्ट्रमंडल खेल कहाँ आयोजित किए गए थे? आपका क्वेश्चन है 1930 में पहली बार राष्ट्रीय मंडल खेल कहाँ आयोजित हुए थे? ऐसे ऐसे क्वेश्चन बेटा आते हैं पेपर में, ये आईटीबीपी का ही है, किचन सर्विस, एनिमल ट्रांसपोर्ट, किसी के लिए भी आप इसको पढ़ सकते हैं, मैं पहले ही बता रहा हूँ आपको। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कनाडा, ठीक है ना, आपका सही आंसर बेटा कनाडा हो जाएगा, कनाडा, ठीक है। त्वचा पर काटने वाले मच्छरों की गतिशीलता अंगों के रूप में कितनी जोड़ी टांगे होती है? ठीक है, तो कितनी जोड़ी टांगे होती है आपको सही आंसर बताना है बेटा। तो ये होती है आपकी तीन जोड़ी, और आपको भी पता है कौन सा मच्छर होता है, वो मादा मच्छर के काटने से होता है, ठीक है ना। क्या होता है बेटा? डेंगू, याद रखेंगे, ओके। अगला प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, मनुष्य की छाती से ऊंचे 30 सेंटीमीटर या इससे अधिक परिधि वाले पौधे की पहचान किस रूप में की जाती है? तो आपके ऑप्शन है झाड़ी, वृक्ष, औषधीय बूटी या जड़ी बूटी। तो सही आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर औषधीय बूटी, ठीक है बेटा, औषधीय बूटी। औषधि, एक फैक्ट याद रखना, औषधि जड़ी बूटी की ऊंचाई बेटा 30 से 90 सेंटीमीटर की होती है, और इनका जो डायमीटर होता है ना, इनका डायमीटर बेटा 30 होता है, तीस, तीस सेंटीमीटर, ठीक है, 30 सेंटीमीटर तक पहुंच सकता है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अम्लीय वर्षा किस कारण होती है बेटा, आपको ये चीज़ बतानी है। एसओ टू के कारण या एनओ टू और कणिका एसओ टू और सी एफ सी क्लोरोफ्लोरो के कारण या SO two N O twenty three के कारण होती है। तो आपको सही आंसर बताना है बेटा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एसओ टू और एन ओ ट्वेंटी थ्री। देखिए होता क्या है ये, इसमें क्या होता है ना, इसका कारण ये होता है ना बेटा कि पृथ्वी के वायुमंडल में सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन जो होता है ना, वो जल के साथ क्रिया करते हैं और नाइट्रिक अम्ल और गंधक को तेजाब बन जाता है, ठीक है। जो एसिड रेन में अम्ल दो प्रकार के आपके होते हैं वायु प्रदूषण से जो आते हैं, एसओ टू और एन ओ एक्स। ये प्रदूषण प्रारंभिक रूप से कारखानों और चिमनियाँ जैसी होती है ना आपकी फैक्ट्रियों में लगी हुई, वहाँ से ये निकलता है, ठीक है बेटे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एम टी एम एल पेजों के संग्रह से क्या बनता है? आपको बताना है एम टी एल पेजों के संग्रह से क्या बनता है। तो वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है ना, डब्ल्यू डब्ल्यू ये, ठीक है, world wide web, W W W W, ये ट्रिपल डब्ल्यू या डब्ल्यू का क्यूब कह लो। तो इसकी खोज किसने की थी बेटा, ये भी क्वेश्चन बन जाता है। टिम बर्नर्स ली ने की थी, टिम बर्नर्स ली ने। बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है, वायु में प्रकाश की गति क्या होती है बेटा? ऑप्शन है आठ गुणा दस की पावर तीन मीटर पर सेकंड, तीन गुणा दस की पावर आठ या असीम या तीन गुणा दस की पावर चार। तो सही आंसर हो जाएगा आपका कितना बेटा? तीन गुणे दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड। ओके, अगला प्रश्न है, मानवीय आंख की अधिकतम सुग्रहिता किस रंग के क्षेत्र में होती है? ठीक है, तो बैंगनी या नीला क्षेत्र या लाल क्षेत्र या बेटा हरा हरित क्षेत्र। तो सही आंसर हो जाएगा हरित क्षेत्र। ग्लास किसमें घुलनशील होता है? ठीक है, तो ग्लास किसमें घुलनशील होता है आपको ये बताना है बेटा। इसका सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, एच एफ। ठीक है, एच एफ में होता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, पानी में क्या होने पर उसे भारी पानी कहते हैं? आपको बताना है। तो इसमें क्या होता है बेटा, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो इसका सही आंसर होने वाला है आपका हाइड्रोजन का भारी समस्थानिक। ठीक है, होते हैं ना आइसोटोप, आइसोबार, ये पढ़े होंगे आपने, तो वही है ये। बाकी अगला प्रश्न है, यौगिक सूक्ष्मदर्शी क्या होता है? आपको बताना है बेटा। तो ये क्या होगा इसका सही आंसर, ऐसा सूक्ष्मदर्शी जिसमें लेंसों का दो सेट होता है, नेत्राकार लेंस और एक क्षेत्र नेत्रक का। अगला प्रश्न देखेंगे, कंडाराएं, कंडराएं, नसें और स्नायु क्या होती है? तो इसका सही आंसर क्या होगा बेटा, आप बताएंगे जल्दी से। संयोजी ऊतक, मांसपेशीय या एपिथेलियसी ऊतक या कंकालीय ऊतक। तो सही आंसर हो जाएगा मांसपेशीय। ठीक है बेटा, चौवालीस का आपका सॉरी संयोजी ऊतक हो जाएगा इसका, संयोजी ऊतक। ओके, संयोजी ऊतक। ओके, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, तोते का अनुमानित जीवन काल कितना होता है? ठीक है, तो क्या होता है बेटा, कितना होता है इसका? बीस साल, बीस साल तोते की आयु होती है। अगला प्रश्न है, अप-, अप्रतिकारी गैस का क्या नाम होता है? ठीक है, जो मतलब क्या है, जो, अ, वो नहीं करती, इफेक्ट नहीं डालती या जो रिएक्शन नहीं करती, अप्रतिकारी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा बेटा? नाइट्रोजन। ठीक है, आपको पता है अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन है हमारे वायुमंडल के अंदर, ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ, ध्यानचंद्र किस खेल से जुड़े हैं? आपको बताना है बेटा। और आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि भारत का राष्ट्रीय खेल बेटा हॉकी नहीं है। बहुत सारे लोग सोचते हैं हॉकी नहीं, हॉकी पाकिस्तान का है, ठीक है ना, पाकिस्तान का है। लेकिन मतलब क्या है ना, मतलब हम सच बोलूँ तो हमारे देश का कोई राष्ट्रीय खेल नहीं है। ठीक है, बहुत सारे लोग इसके ऊपर, अ, डाउट भी करेंगे या जो भी है। अगला प्रश्न देखिए, ध्यानचंद्र मैंने बता दिया हॉकी से, ठीक है। अड़तालीस है, किसमें भाप, भाप के इंजन का आविष्कार किया? बेटा यहाँ ध्यान से समझना, भाप के इंजन का आविष्कार किसने किया है? आपके जेम्स वाट ने किया है, जेम्स वाट ने किया है। ठीक है बेटा, जेम्स वाट ने किया है, आपको ये पता होनी चाहिए चीजें।
और थॉमस न्यूकोमैन, ठीक है, इंग्लैंड के निवासी है, ठीक है। इन्होंने आ, क्या बोलते हैं, इन्होंने आपका पता है ये थॉमस, ठीक है, जेम्स वॉट, ओके, ठीक है, ठीक है, okay okay. Main make in India पहल का शुभारंभ कब किया गया था? तो मेक इन इंडिया का शुभारंभ बेटा कब किया गया था? आपको इसका सही आंसर बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका 2014 25 सितंबर। कहाँ है लिखा हुआ देखो, 25 तारीख तो नहीं है सर, ऑप्शन नंबर सी 2014। लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का और कार्यक्रम का, भूमि में जल के रिसाव की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो बेटा इसका सही आंसर हो जाएगा आपका अंत संयंदन, अंत संयंदन, ठीक है। तो I hope आपको हमारा जो ये आज का वीडियो या हमारा पार्ट फोर कैसा लगा, तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आपको हमारा ये क्लास कैसे लगा बच्चों। और जिस भी बच्चे को इसका पीडीएफ चाहिए हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में, टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो सकता है, वहाँ पे आपको इस क्लास का पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। और साथ ही साथ आपको मैं बता दूं, हम टोटल 25 सेट जीके के ले आएंगे आपके लिए, आपके लिए सफिशिएंट है ये आईटीबीपी के लिए, ठीक है। शुरू के 10 सेट हमारे कैसे रहेंगे, शुरू के 10 सेट हम ऐसे ही लाएंगे आपको बुक के आधार वाले। उसके बाद 10 सेट हम क्या रखेंगे, रैपिड फायर वाले। फिर लास्ट के जो 5 सेट रहेंगे बेटा वो हम निर्णायक, वो भस्म बैच आएगा। जो 5 सेट रहेगा ना जीके का, इंग्लिश का, वो भस्म बैच वाला रहेगा, भस्म सेट, ठीक है। भस्म बैच नाम होगा उसका, भस्म बैच। क्या नाम होगा बेटा उसका? भस्म बैच, भस्म बैच। तो I hope आपने वीडियो और कार्यक्रम को बहुत अच्छे से सुना और समझा होगा, ठीक है। बाकी इस क्लास का पीडीएफ अगर किसी भी बच्चे को चाहिए तो व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो सकता है। हम हमारे पास ऐसे पता नहीं 20-25 सेट है, अगर आप उसको लगाते हैं बहुत अच्छी तैयारी आपकी हो जाएगी आपकी इसके लिए। बाकी मैं दो सौ, दो सौ, दो सौ क्वेश्चन का मैराथन भी डेली लाऊंगा, आपको पता है ना। मतलब जब 10 सेट आपके कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद जो 11वीं से 20 तक का जो सेट होगा वो दो सौ, दो सौ क्वेश्चन का मैराथन चलेगा उसमें, ठीक है। अब लगा लीजिए दो धाम बीस, दो हज़ार क्वेश्चन आपको सफिशेंट है, 2000 ये और पच्चीस पच्चीस का ये मान लीजिए 25 धाम 250, ठीक है बेटा। तो लगभग लगभग आपको ढाई हज़ार के आसपास हम क्वेश्चन करवा देंगे आपके एग्जाम तक, ठीक है। तो जिस भी बच्चे ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को दबा लेना, ठीक है। वीडियो में ये जानकारी दी बच्चों, वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। जय हिंद।